हेलो गाइस, आपका मेरे चैनल स्मार्ट स्टडी में स्वागत है। आज हम शिक्षा निदेशालय की तरफ से दी जाने वाली कार्यपत्रक नंबर 29 करेंगे, जो कि class 8 की है और विषय है हिंदी। ये वर्कशीट 9 नवंबर 2021 की है। तो आइए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट। पत्रों का हमारे जीवन में विशेष महत्व है। पत्रों के माध्यम से हम अपने विचारों को प्रकट करते हैं, जिस को किसी कारणवश हम नहीं कह पाते, जो बात हम नहीं कह पाते हैं, हम पत्र द्वारा लिखकर आसानी से कह देते हैं। पत्रों के मुख्य दो भागों में बांटा गया। पत्रों को क्या कहा गया कि दो भागों में बांटा गया है। प्रथम है कौन सा? औपचारिक पत्र, जो प्रधानाचार्य किसी कार्यालय या विभाग में लिखे जाते हैं। और अनौपचारिक पत्र कैसे होते हैं? जो अपने मित्र को, शुभचिंतक को या परिवारजनों को लिखा जाता है। आज हम अनौपचारिक पत्रों के बारे में जानेंगे। पिछली वर्कशीट में हमने औपचारिक पत्रों के बारे में जाना था। पिछली वर्कशीट में हमने क्या कहा था? औपचारिक पत्र लिखने सीखे थे। आज हम सीखेंगे अनौपचारिक पत्र। देखो क्या कहा गया है कि इस पत्र में व्यक्तिगत पत्र आते हैं। इस प्रकार अपने माता पिता, भाई बहन, दादा दादी, मित्र संबंधियों आदि को लिखे जाते हैं। पत्र लिखने वाला अपना पता व तिथि बाईं ओर लिखता है। इस तरह से क्या करता है? अपना पता और तिथि बाईं तरफ लिखता है। इसके नीचे अभिवादन लिखा जाता है, जैसे कि नमस्ते, असीम स्नेह, आदर, चरण स्पर्श, ये आपका क्या लिखा जाता है। उसके बाद जैसे कि पूजनीय या इस तरह से शब्द लिखे जाते हैं, उनको मतलब क्या करने के लिए, अभिवादन करने के लिए। अंत में जिससे पत्र लिखा जा रहा है उससे लिखने वाले का संबंध व नाम लिखा जाता है। लास्ट में जैसे कि तुम्हारी दीदी या तुम्हारी छोटी बहन है ना, तुम्हारा बड़ा भाई, इस तरह से लास्ट में क्या लिखा जाता है, इस तरह से जिसने पत्र लिखा हो उसके साथ क्या रिलेशन है। और उसके बाद में इस पत्र के कथन के साथ भाव भी प्रभावशाली होना चाहिए। पत्र जब लिखते हैं तो प्रभावशाली शब्द होने चाहिए। पत्र की भाषा सरल, लेख स्पष्ट और सुंदर होना चाहिए। यदि आप कक्षा व परीक्षा भवन में पत्र लिख रहे हैं तो आप कक्षा या परीक्षा भवन अपने पते के स्थान पर और क्या कह गए अपने नाम के स्थान पर लिख सकते हैं। पत्र को एक पृष्ठ में ही लिखने का प्रयास करना चाहिए ताकि तारतम्यता बनी रहे। तो यही सब लगभग कुछ बातें थी जो हमने औपचारिक पत्र में भी यही देखी थी। औपचारिक और अनौपचारिक पत्र लगभग सेम है, बट वो क्या लिखा जाता है, ऑफिशियल हो जाता है, और ये क्या हो जाता है, अपने परिवार वालों के लिए हो जाता है। जैसे कि एक उदाहरण यहाँ पर दिया गया है, B five one two two Shakarpur Delhi, दिनांक 9/11/2021। पूज्य मामा जी, सादर प्रणाम। मेरे जन्मदिन पर आपके द्वारा भेजा गया बधाई संदेश और एक सुंदर हाथ घड़ी का उपहार मिला। आपके द्वारा भेजा गया यह उपहार मेरे लिए सभी मित्रों और सहपाठियों को भी काफ़ी पसंद आया। तो देखो पत्र में क्या लिखा है, जो उपहार भेजा गया उसके लिए थैंक यू दिया गया है। मैं तो आशा कर रहा था कि इस बार आप मेरे जन्मदिन पर स्वयं उपस्थित होकर मुझे स्नेह आशीर्वाद देंगे, परंतु किसी कारण आप ना आ सके। जब आपका उपहार प्राप्त हुआ तो मेरी सारी शिकायत दूर हो गई और आपके प्रति कृतज्ञता से भर गया। आपके द्वारा भेजा गया उपहार मुझे स्नेह का स्मरण कराता रहेगा। इतने सुंदर उपहार के लिए मैं आपका कृतज्ञ हूँ। आदरणीय मामा जी को सादर प्रणाम, ओजस्व को स्नेह, आपका भांजा क्या कह गया। इस तरह इस तरह से जब हम कोई भी अनौपचारिक पत्र लिखते हैं तो वो इस तरह से लिखे गए हैं। अब आपकी वर्कशीट में दो होमवर्क दिए गए हैं। फर्स्ट है, अपने मित्र को दीपावली की शुभकामनाएं देते हुए पत्र लिखो। तो आइए देखते हैं इसका आंसर हम।
तो आइए देखते हैं, सबसे पहले हम एड्रेस लिखेंगे। 127 विकास नगर, नई दिल्ली, दिनांक 9/11/2021। अब देखो क्या लिखा गया, प्रिय मित्र अनुराग, यहाँ पे कोई नाम नहीं दिया गया आपके दोस्त का, तो आप अपने दोस्त का कोई भी नाम यहाँ पर लिख सकते हैं। प्रिय मित्र, आज दिवाली का त्योहार है। मैंने सोचा कि आज के तुम दिन, आज के दिन तुम यहाँ आओगे, लेकिन तुम ना आ सके और ना ही तुम्हारा कोई समाचार मिला। यहाँ पे मिला कर दीजिएगा, ठीक है, मिला है। आशा है तुम स्वस्थ हो और तुम्हारे परिवार में भी सब स्वस्थ सकुशल होंगे। देखो क्या कहा जा रहा है कि भाई मैंने तो सोचा था कि तुम आज यहाँ आओगे, लेकिन हो सकता है कि किसी कारणवश तुम यहाँ नहीं आ सके हो, तो और ना ही तुम्हारा कोई समाचार मिला है, लेकिन मैं आशा करता हूँ कि तुम स्वस्थ होगे, तुम्हारे परिवार में भी सब सकुशल होंगे। आज दिवाली के दिन चारों ओर बड़ी चहल पहल है, लोगों के चेहरों पर खुशी साफ दिखाई दे रही है। दिवाली हमारे देश का सबसे अच्छा और सबसे बड़ा त्यौहार है। कहते हैं इसी दिन श्री रामचंद्र लंका के राजा रावण को हराकर 14 वर्ष के बाद अयोध्या लौटे थे। इसी खुशी में लोग दिवाली का त्यौहार मनाते हैं। पहले बताओ कि एक्चुअली दिवाली है क्या, क्यों मनाई जाती है, ठीक है। उसके बाद देखो, इस दिन लोग घरों की सफाई करते हैं, नए नए कपड़े पहनते हैं, रात में लक्ष्मी पूजन करते हैं। यह त्यौहार सारे भेदभावों को समाप्त कर सबको मिलजुल कर रहना सिखाता है। इस दिन लोग बहुत सारे पटाखे भी जलाते हैं, लेकिन कुछ लोग भूल जाते हैं कि पटाखों से वायु प्रदूषण भी होता है। पटाखे भी जलाते हैं, देखो इससे क्या होता है, वायु प्रदूषण होता है। तो हमें इसे सही बात भी बतानी है कि भाई पटाखे जलाने से क्या हो रहा है, वायु प्रदूषण। आशा है कि तुम यह त्यौहार खूबसूरत तरीके से मनाओगे, पटाखों से दूर रहोगे, अतः इससे होने वाली बीमारियों से भी सचेत रहोगे। तुम्हें और तुम्हारे परिवार को मेरी तरफ से दिवाली की हार्दिक शुभकामनाएं। और लास्ट में आप लिखेंगे तुम्हारा मित्र और जो भी आपका नाम है, जैसे कि हम लिख देते हैं रवि, या जो भी आपका नाम है वो आप यहाँ पर लिख देंगे। तो इस तरह से आप एक एग्जाम्पल है, आप इसमें कुछ और वर्ड्स ऐड कर सकते हैं, थोड़ा सा इसमें से कट कर सकते हैं, जैसे आपको ईजी लगता है। तो ये होता है फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर। अब देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट देखो क्या कहा गया है, अपने परिवार में किसी बड़े सदस्य को कोरोना के बाद स्कूल के पहले दिन का अनुभव बताते हुए पत्र लिखना। आपको क्या करना है, पत्र लिखना है कि जब कोरोना के बाद स्कूल खुले हैं तो उसका एक अनुभव देते हुए एक पत्र लिखना है। तो आइए देखते हैं इसका आंसर। तो देखिए किस तरह से लिखेंगे, पहले वही एड्रेस लिखेंगे 127 विकास नगर नई दिल्ली, उसके बाद दिनांक लिखेंगे 9/11/2021 और लिखेंगे प्रिय भैया अनुराग। तो आपके भैया का, क्योंकि यहाँ पे कोई नाम नहीं दिया गया तो आप कुछ भी लिख सकते हैं, रवि या जो भी आपके भैया का नाम आप लिख दीजिए। नमस्कार भैया, कैसे हैं आप? मैं आशा करता हूं कि आप स्वस्थ होंगे, यहाँ भी सब सकुशल हैं। मैं आपको पत्र लिख रहा हूं यह बताने के लिए कि मेरे स्कूल खुल गए हैं और मैं आज अपने स्कूल भी गया था। देखो इतने दिनों बाद खुल गए हैं तो अपना एक्सपीरियंस बता रहे भी कैसा लगा। आज लगभग 1.5 साल के बाद मैं स्कूल गया था और अपने दोस्तों से भी मिला, उनसे मिलकर मुझे बहुत अच्छा लगा। हमने साथ बैठकर बहुत सारी बातें की और साथ ही बहुत दिनों बाद पढ़ाई भी की।
मैं अपने नए अध्यापक अध्यापिकाओं से भी मिला। देखो अब टीचर इतने डेढ़ साल के बाद गए तो नए टीचर्स भी होंगे ना, तो नए टीचर्स से भी मिला। स्कूल तो खुल गए पर वहाँ कोरोना की वजह से सारी सुविधाएं उपलब्ध है, जैसे कि सैनिटाइजिंग, मास्क पहनना बहुत ज़रूरी है। अब देखो स्कूल खुल गए लेकिन स्कूल के कुछ रूल रेगुलेशन है, जैसे कि सैनिटाइजिंग वहाँ पर व्यवस्था अच्छी थी और सबने टीचर्स ने क्या बोला, मास्क पहनना ज़रूरी है ताकि हम सब स्वस्थ रह सके, अपनी पढ़ाई जारी रख सके जारी रख सके। आशा है कि मेरा पत्र आप तक पहुंच गया होगा और आप इसे पढ़कर बहुत खुश हुए होंगे। आपका छोटा भाई, आप इस तरह से लिख दीजिए कि आपका छोटा भाई, आप यहाँ पे लिख दीजिए आपका छोटा भाई, आपका किसी भी रिलेशन वाले को देना ना, तो आपका छोटा भाई निमिष। निमिष की जगह क्या करेंगे आप अपना नाम लिखेंगे, ठीक है। पहले क्या लिखेंगे कि आप पढ़कर बहुत खुश होंगे, आपका छोटा भाई निमिष। तो ये थी हमारी आज की वर्कशीट। वर्कशीट को कंप्लीट करके अपनी टीचर से चेक करवाइए और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you guys.